मंजपरासीन हमारे साथ, हमारे प्रदेश के लोग प्रिया इमं, यश्यस्वी मुख्यमंत्री जी, आदर्डे शिवराज सिंग चौहान जी, मंजपरासीन हमारे बारती जन्ता पार्टी के अध्यक्स, आदर्डे विश्वुदर शर्मा जी, मंजपरासीन के इंदर सरकार के मंत्री, एवं जिन्होंने गौलियर चंपल दोनों संभागों का नेज़त किया है, आदर्डे नरेंज सिंग जी तोमर, हमारे बारती जन्ता पार्टी के केंद्रे उपाध्यक्स, एवं पूर राज्यसभा के सांसर्द, आदर्डे प्रभाज जाजी, हमारे अपने गौलियर के सांसर्द, आदर्डे विवेक सेजवर करसा है, हमारे जिलाध्यक्ष क्रापी के, आदर्डे कौशर शर्मा जी, हमारे दोनों मंत्रीगण, प्रदों सिंगी, भरत सिंगी, मोहन सिंगी, और मेरी दवराशेट्र की, ना मंत्री, ना नेता, लेकर मेरी जनसेवर इमर्दी देवी. अगर आप लोगों ने, इमर्दी देवी जी की, हाशण नहीं, लेकिन अंतर आद्मा की आवाज सुनी, तो क्या परिश है? सामानियताओं पर, क्या सामनियत फिर्मा करके आप लोगों बैठ आप, फिर्मा करके बैठ आप, सरी लोग बहुत देर से हाँ रुके हैं, मैं शबा प्राट्टी हूँ कि अप लोग बिलम में पहुचे हैं, मुख्यमंद्री जी को बौसम खराब होने के वजए से, वो पाल से टेपाप करने की अनुमत ये प्रदान नहीं हुई थी, हम लोग भी बहुत चिंतित थे, अध्यक्ष्टी और मुख्यमंद्री जी दोनों साथ में पुरण घटोले में आ रहे थे, देर आए लेकिद दुरस्त आए और हमारे बीच नहीं लेकिन हमारे रिदय के बीच में आज दोनों उपस नहीं हुई और ये भी एक अच्छा सयोग है, जब ताली पे हुई भी शाथ हो जाए, शाथ हो जाए, शाथ हो जाए, मैं भाषण नहीं देता, मैं चर्चा करता हूँ, आम तों से आपको मालू हूँ, क्यों नहीं आपका हूँ, जैसे आम हमारे हूँ, और आप और हम दोनों वारती ज़ता पार्टी हैं, मेरी चर्चा हो रही थी अधियक्षी से, नरेच सिंग जी से, बुक्यमंद्री जी से, तारीक ते हुई, बाइस देही स्वामी उत्वरेका, जब तारीक ते हुई, उसके ठीक दो दिन माद, मुझे शिवराज सिंगी का पोन आया, उन्होंने कहा, कि बाइस दारीक तो गनेश्च चतुर्ती है, बिछले एक तीस सार, मैंने स्वयम, घर के अंदर गनेश्ची की स्थापना अपने हातों से की है, तो क्या संबल है कि इस तारीक को हम आगे बढ़ा पाएं, तो मैंने उनसे निवेज़त किया, कि इससे अच्छी तित्थी क्या हो सकती है, कि जब वालियर चंबल संभाग में इस अभ्यान की शुरुआत हो रही है, तो गनेश्ची भगवान के आशिरवाद से उसी दिवस हम लोग शुरुआता है। और सहथ करीके से उन्होंने मेरे अनुरोग को माना, गनेश्ची की स्थापना के बाद फॉरन ओपांसे रवाना हुए और आज ये कारिक्रम सभव हुआ है। किसी भी कारिय के शुरुआत अगर शुब दिन और शुब महरत से हम लोग करें। और भगवान की आज़ना करके दिमाग से नहीं लेकिन दिल से काम करें। जिस कारिय के लिए उपर वाले ने हमें इस प्रत्रीप भेजा है। तो फिर उस भगवान की लिए आशिरवाद हमारे साथ सदे रही है। और इसलिए मैं कहरा था कि अगर हम लोग उने इमर्ति देवी जी का भाषण सुना हो। ये कोई मद्यमदेश सरकार के मंत्री का भाषण नहीं था। ये कोई नेका का भाषण नहीं था। एक मासूम इंसान एक संकलत जन सेवक्त का जो रिष्टा दबरा के जन जन के साथ था। उस व्यक्ति के भावनाओं का हुकार उनोंने इस मंच से आपके साथ था। विष्टुदर्टी अभी मुझे पूछ लेते कि इवर्ती जी इतने सहथ तरीके से बोलती हैं। कि क्रिकेट के पिच पे दो तरीके के बोलर होते हैं। एक होता है पेस बोलर और दूसरा होता है स्पिन बोलर गूगली। इमर्ती देवी जी ऐसी बोलर है कि मंदर जाने कब पेसबॉल आ जाए और कब गूगली आ जाए सामने वाले के पीनों ठट्टी हो जाते। अब कही देटा मिलेंगे आप लोगों को जो दिमाग से काम करते हैं। कूट नीथी के अलहर पर छन कपट की राज नीथी करते हैं। लेकिन आज मैं घर्ण से कह सकता हूँ कि मत्यपदेश सरकार के कैबिन में इमर्टी देवी जी एक ऐसी मंत्री हैं जिनोंने जीवन से दिल से काम किया है और कभी भी सलकपट के आधार पे नहीं लेकिन जल्टा का सट्टा उखाकर सजेव काम किया। ज़ी लोग कहते हैं कि राज दीपी में भावना की कोई जगह नहीं होती है। आगे बढ़ना हैं गल्यूक का दमाना हैं चलकपट करो एक दूसरों को केकड़े की तरह पकड़े के लिए लाओ। लेकिन नहीं मेरे भाई और भेनों देश में अगर परिवलतर हम चाहते हैं तो जो रास्ता प्रधान मंत्री नरेद मोदी जी ने हमको देश में दिखाया है। और जो रास्ता प्रधेश में मुख्यमंत्री शिवरान सिंगी ने दिखाया है। उस रास्ता को अगर हमें अपनाना है तो बात एक जी जाती है तो दिल के घहराईयों से होनी चाहिए मस्दिक्ष के अंगर सुछना है। और आज गजसे मैं कह सकता हूँ कि इन 20 योद्धाओं ने बोलते हैं कि अवसान रास्ता है। मैं पूछना चाहता हूँ कि कॉंगरेस के मेरे शुक्चिंत्रकों से मुझे बता दो इतियास के पन्लों को पुलटके। हाँ बेर बदल जरूर होता है। लेकिन बेर बदल सब होता है जब सरकार की इनी सभाव होने बाद। बेर मदल कभी नहीं हुआ है। जब सरकार का ओपनिंग बैट समिन ही बैटिंग कर रहा हो। और कितना प्रताड़े जिनों ने मदल कभी देश की जंदा को की है। कितनी वाला खिलापी इनके कारेकाल 15 महीनों के कारेकाल में हुआ है। कितना ब्रस्ता चार, पंद्रम महीनों पे ब्रस्ता चार, कि नदियों को इनों ने बहाया है, चाहे शराब पिक्री में हो, चाहे आवेद लेत उखनर में हो, चाहे शराब पात्या की बात हो, चाहे प्रांट पर उद्यों, जो बोपाल में वल्लब भवन का केंद्र बन शुका था, मैंने भी सपना देखा था मंद्रमुदेश के लिए, एक आले कंदा के रुप में, ना नेता के रुप में, ना पूर मंत्री के रुप में, हाँ, और हम ये सपना था, ये संकर्थ था, कि जो लखीर जिवराज जिवराजी चौहांटी ने भीची थी मत्यों पुदेश में, उससे ज्यादा लंबी लखीर, विकास और प्रग्यती की खीचनी चाहिए, लेकर आज मुझे खेद है, ये कहते हुए, जिस मुद्दे से आपनों वाक एक आप सब रिमोट कट्रोल इस जवार के हाथ में, अब इस समय ने क्या सही है कि ने, इनों ने लखीर तो खीचा, लेकिन जन का लियार का लखीर नहीं कीचा, गरीबों का उठान का लखीर नहीं कीचा, जिसानों के उठान का लखीर ने कीचा, इनों ने लखीर कीचा, तो प्रश्टा चार की लंबी लखीर चीची शिवराज सिंची की जल कर्यार के लखीर के साही है, अब मैं उस परिवार का हूँ, जिसने सलेव संध्य का रास्ता अपनाया हो, क्या आसान था मुझे भी, बीस साल पे चलते हुए उस रास्ते पर, क्या मेरा पसीना है, पसीना क्या मेरा कून भी होँआ था, उस संध्य का उस दर्व कि मुस्तेवी शेत्र में इस परदेश में बनाने की, क्या आसान निर्णे था मेरे लिए, क्योंकि मैं भी, कभी भी मत्तिक से दिन्ने नहीं लेता हूँ, और जब मैंने देखा, कि मत्तिक देश की जंका को जो वाला हमने दिया था, उस वाला की वाला खिलाती हो रही है, मैंने सब्सक्रे पूछा, और आज मुझे गर्व है, कि इन 22 विलायकों में, और इन 22 विलायकों में से 6 कैबिनेट मंत्री, जो 15 साल बार कैबिनेट मंत्री बने हैं, उन्होंने एक मिनिट भी छिजका नहीं और कहा, कि हम तो आपके पहले कहते थे, कि ये सरकार रहने से मत्यपनेश का उठान नहीं होगा, हमें सब्सक्रे उधर नहीं होगा। अब परेन अभी में, मेरे दादी के रिखाएवे रास्ते से, जब दीपी मिश्णा की सरकार को उन्होंने किलाय था, जब उन्होंने वादा किलाती और हमारे दियात्यों के विरुद, कड़ उठाया था, प्रेणा जी मैंने, मेरे पूझे पिताजी से, जब उन्होंने मत्यपनेश बिकास कॉंडेस जापने किया, और उस प्रेणा के अधार पर, हाँ, मैं सड़क पे उत्रा, मैं सड़क पे उत्रा हूँ, तो मद्यप्रदेश की आन, बान और शान के लिए, मैं सड़क पे उत्रा हूँ, मद्यप्रदेश के सफ़ाज के लिए, मैं सड़क पे उत्रा हूँ, तो शिवराज सिंगी के नित्रत में, मद्यप्रदेश के विकास और प्रहभी के लिए, और तो इंवर्ती ने कहा वो बिल्कुल ठीक है जिस मुख्यमंत्री के पाथ समय नहीं अपने मंत्रियों के जिस मुख्यमंत्री के पाथ समय नहीं अपने विजाइकों के लिए नरेद्ण मुधी जी ने तो करोना से बचाने के लिए देश को लॉकडाउन किया था और लाखों जाने बची हैं हमारे दूर दर्शी मेता और प्रधान मंत्री के वज़े से जो किसी देश से नहीं किया तो नरेद्ण मुधी जी ने एक सेकेंड में करके किया जो लॉकडाउन उन ने किया उसके 15 मेह में पहले कमलाज जी ने मध्यप्रदेश में लॉकडाउन कर गिया और आप लोग पूछोगे मुझसे कैसे कमलाज जी ने लॉकडाउन किया जब वनलब भवन में जन्ता का प्रवेश इनों ने शेक कर गिया लॉकडाउन किया जब वो जन्ता की अदालत का मुख्या ले में बोई भी द्यक्ति अपना दर्खास लेके नहीं जा सकता था आज मैं पुछरा चाहता हूं बंदर भहीने में क्या कवलाजी मुख्यमंत्री के रूप में कभी ओले राएं क्या कवलाजी कभी मुख्यमंत्री के रूप में डब राएं क्या कवलाजी मुख्यमंत्री के रूप में बितर वाएं गएं कि वन्वन लब्रवाद, नौबले सुवे से, नौबले रात, जन्दा के लिए प्रवेश इसे, और लियापारी और अध्यों पत्री के लिए प्रवेश जाए। मुख्यमंत्री उनको बनाने के लिए। मुझे बड़ी खुश्ची है, पांच मैने से शिवरा सिंगी, बॉलियर के सडकों में कोई कॉपरस ही नहीं था। करोना कार में भाजपा का एक एक कारिकर का सडक पे लोग को राचन देते हुए। सिंद्या पाउंडेक्शन के लोग सडक पे फीड़ी सर्वाजी हमारे अधियक प्रवासी मजदूर को चंपल पे नारे है। कॉपरस का कारिकर का कारिकर का कारिकर। मैं गॉलियर आ रहा हूं। कामितान के आ रहे। चलो मेरे ज़रिये तो चेहरे दिखें। मैं एक बात आपको सुलिष्चित करना चाहता हूं। मेरी जिन्दगी मध्यप्रदेश की जन्दा की विकास और प्रगती के लिए समर्पित है। और गॉलियर चंबल सबाग के लिए तो मेरी जिन्दगी क्या मेरा खून भी जरूरत है तो आहां से रहा हूं। लेकिन ये समय है ये समय है उन दुष्टों को सबख सिखाने के लिए। जिन्दों ने इस प्लेश के साथ घेर खिला है। जिन्दों ने इस सम्मान, इस सम्भाद के सम्मान को ठेस को जाया है। जिन्दों ने एक बाइस मिलायक जिन्दों ने जान की पाइच लगा दी। ब्रडेश की जन्दों की मान और सम्मान के लिए ताकि एक अज़कुशल जन्सेवक हमारे साथ मिल्के ब्रडेश की ब्रड़की और विकास बाइस की जन्दों ने शुरिच चिल्क कर पाए। वाज में असंदेश हम लोग जिर्दबरा की जन्दा को पहुचाना कि ये चुनाव कॉंग्रेस और बीजेती का नहीं है। ये चुनाव सच और जूट का चुनाव है। प्रश्टाचार और साज़गी का चुनाव है। दिल और प्रड़क का चुनाव है। और ये संदेश मद्यप्रदेश के लिए नहीं होगा। ये सथेश देश को जाएगा कि जो लोग कुर्सी और सिहासन और सकता हासिल करके अपना जोला भरने का काम करें। ऐसे योटा सड़क पे निकलेंगे और एक जन्हितेशी सरकार स्थापिर करेंगे। और ये विश्वास मैं आपको दिलाता हूँ कि लड़े रापान की बात हो, विचोर नहीं की बात हो। मैं दाप देता हूँ शिवराज सिंजी को, मेरे कुछ बोलने के पहले उन्होंने मुझे बोला, दस मार्च को, कि सिन्या जी आपने जो विश्वास चताया है, मैं एक-एक विधायक से बात करके, शिवराज सिंजी की जिम्नेदारी होगी, एक-एक शेत्र में विकास अप्रगपी के, ये इनके वचन है, और केवल वचन नहीं, लेकिन इन्होंने सारे योजनाओं को स्विकन्स किया है, जो पंद्रम महिनों में, कमलनात और्दिक विजय सिंजी ने, सबना भी नहीं देखा धान डवरा के लिए, उसे साकार करके, शिवरा सिंजी ने कर सकता, तो मैं पुछा चाता हूँ डवरा की जन्ता से, किसित्या परिवार का मुख्या किस का साथ दे, रस्ताचारियों का साथ दे, या एक साथ सुद्वी सरकार साफित करने की साथ दे, वाला खिलाप्टी करने वालों की साथे, या योजना स्विक्रित करके शेत्र में आने वाले जन्से वाको का साथे, उन लोग का साथे, जो सरकार को हासिन करके गौल्या चंबल्चंबाग के चौपी सीट में से छपी सीट, जन्ता ने कॉंग्रेस की जोड़ी मेडाली, मंद्रा महिनों में विकास छोड़ो, मुट्यबंग्री का चेरा देशने को रहना चंबल्चंबाग को तो आज मैं आपको कहना चाहता हूँ मेरा संदेश रहना चंबल्चंबाग को, कि मैं तो सड़क पे था, आज भी सड़क में हूँ, और जिन्दगी भर मेरी जल्दा के साथ सड़क पे ही रहूँगा। लेकिन दो लोग वाला खिलापी करेंगे जल्दा के साथ, उनके विरुद छड़ना लेकर सिध्या परिवार का कुख्या सब कुछ बढ़ाई कर देगा, लेकिन सब के कसा देगा, जड़े वाज, जैहिए जैवाज